और इस गोल्ड में आपका स्वागत स्वाथ्य समंदी चर्चा में होमियोपेती इस वक्त अत्य दिक संदी की वज़े से बहु जल्दी ठंड खा जाना अत्वा बुखार आ जाना अत्वा हाथ पाउं तूटना एक तरह से आदमी के सरीर में ठंडी की वज़े से जमता तो अंदर खून है और मैसूस होता है कि जैसे पूरा सरीर जकट गया हो तो ऐसे मौसम के अंदर चाहे कोई बिमारी न हो अगर चोटी मोटी कोई बिमारी हो बाता लगा बड़ी बिमारी न होना चाहिए तो होमेपेतिक में जो दवा है इस अकटन और जकटन को नह होने देने के लिए या कम मेहसुस होने देने के लिए अत्वा होने के बाद ठीक करने के लिए दवा जो है आर निका दो सो में तीन कुराक और एह सजार में एक कुराक हर तीसरी चोते दिन लेते रहने से जिनके सरीर में वाट व्यादी है गुटना दर्द करता है और है उनके लिए अमरत है और बाकी सब के लिए भी अच्छी दवा है क्योंकि ये सरीर के अंदर जो रखत है उसको जमने नहीं देती और इसका कोई साइड इफेक्ट ने आज मैं आपको बताऊँगा एक बहुत अच्छी दवा जो खांसी वगएरा में काम आती है इसका नाम है इस्टिक्टा इस्टिक्टा पल्मो नेरिया इस्टिक्टा उसनी बहुत उपियोगी थाभित होती है जब रोगी अपने आपको बिमार सा महसूस करता है जैसे रोगी को सदी जुखहम होने वाला हूँ माथे में हलका हलका सा दबा पड़ता हूँ आदी इसके अलावा गर्दन का गठिया के रोग के कारण आकड जाना जैसे रोगों में भी ये दवा बहुत अच्छा काम करती है इसके अलावा विबिन लक्षनों पे इस टिक्टा का काम बहुत बढ़िया है इसके रोगी का जो मन होता है अजीव अजीव से क्याल आते हैं जैसे कि वह हवा में उड़ रहा हो हर समय रोगी अपनी ही बताई हुई खयालों में खोया रहता है रोगी चाहता कि हर समय कोई उससे बाते ही करता रहे हर समय कोई उससे बाते ही करता रहे देखिए यह जो मानसिक लक्षन है ना कमजोर नहीं होते हैं इस तरह के लक्षनों में रोगी को इस्टिक्ता तीस पोटेंसी देने से उसको बहुत लाब मिलता है इसके रोगी के शिर के जो लक्षन है अलका हलका दर्द होना रोगी के माते में और नाक की जड़ में दर्द होने के साथ ही उन पर हलका हलका सा दबाप पढ़ना सर्दी का स्राव शूरू होने से पहले शिर में दर्द होना रोगी को अपनी खोपड़ी बहुत ही छोटी सी न जलन होना जैसे लक्षनों में रोगी को इस्टिक्ट पलमिनोरिया तीस पोटेंसी दिन में तीन बार दस दिन देना चाहिए रोगी की नाक के नाक की जड़के पास पूर्न तासी महसूस होना नाक में सुजन आने के कारण जलन सी होना नाकी जिलियों का खुसक सा होना रोगी लगाता नाक साप करता रहता लेकिन उससे कुछ भी नहीं निकलता साम के समय और रात को रोगी की नाक में सुकी सी पप्रियां जमती रहती है परगल जुवर रोगी को हर समय छींके सी आते रहना जैसे लक्सनों में रोगी को इस्टिक्टा ओस्दी देनी चाहिए वैसे भी ये एलजी की और खांसी जुकाम की बहुत अच्छी दवा कोई नुक्सार नहीं करती है इसके रोगी के पेट के लक्सन होते हैं दस्त अधिक होना सुब के समय दस्त बहुत ज्यादा मात्रा में पानी के जैसा आना पेट का बार बार आना पेट की नली में किसी रोग के होने के कारण दर्द सा मैसूस होना लक्सनों में रोगी को इस्टिक्टा देने से लाब होता है बेन बेटियों के अस्तावनों में दूद कम आने जैसे लक्षन प्यदा होते हैं तो इस टिक्ता होती देने से ठीक हो जाती है रोगी को सुबे के समय खांसी के साथ बहुत ज़्यादा बल्गम का आना गले की नली में जलन होना उरो इस्तित के इस्दीड की हड़ी पर छाती में पहुंचने वाला दद, रोमान्तिक का रोग के बाद होने वाली खांसी, रात को सोते समय, एक के बाद एक होने वाली खांसी, जो सांस लेने पर ज़्यादा होती है, उरो इस्टित के दाएं भाग के नीचे पेट तक करी रहे स्पंदन, आदी लक्सनों में रोगी क इस्टिक्ता पलमिनोरिया देना चाहिए, देखिए, खांसी की होमेपेतिक में अनेक दवाईयां हैं, कोई खांसी दो-चार दिन, दस दिन, कोई दवा अच्छी लेने के बावजूद भी ठीक नहीं होती, तो एक बार इस्टिक्ता को आज माना चाहिए, तीस पोटेंसी द दाइना कंदे के जोड में गठिया का दर्द, कंदे की पेसी में, दिवमुंड पेसी में भी होता है, जोडों में सुजन, गर्मी, लाल होना, रोगी के जोडों में बहुत तेज और खिचावदार दर्द का होना, आक्षे परोगी को ऐसा लगता है, जैसे कि उसके पेर में उड रहे हैं, गुटने के जोड की जिली में दर्द होना, गुट्रों में बहुत तेजी से होने वाला, दर्द, जोडों और उसके आसपास की पेशियों का लाल होना, सर्दी के लक्षनों से उत्पन होने से पहले गठिया रोग का दर्द होना, इन लक्षनों में अगर गुश्टिक्ता दिया जाए तो आराम मिल लगा, यह बड़ी काम की दवा है यह वात रोग और पित रोग का समन करती है, नई सोरी वात रोग और कफ रोग का समन करती है अधिक तर ये वात और कफ कफ के अंदर खांशी जुकाम आपके एलरजी फेलरजी ये सब आ गया और वात के अंदर सिर्फ गुटना ही नहीं पूरा सरीर आता है दर्द करता है अकड़ता है ये दवा मैंने बहुत दफ़ा काम में लिये इसका कभी साइड इफेक नहीं होता और अधिक तर मामलों में ये सक्षेजी होती है इसके रोगी की तकलिफे तापमान में होने वाले बदलाव के समय बढ़ जाती है इसकी तुलना बेलाडोना से कर सकते हैं सबसे पहले इसको एक बार लेके तो देखो फिर मेरे को बताना क्योंकि मैंने कोई खांची का रोगी आता मैं ये भी ने पूस्ता कब की है क्या है क्या नहीं है समय बरबाद होता है मैं सिदा इस्टिक्ता देता हूँ और दो दिन बाद आके खता है मैं ठीक हूँ जबकि इतना ये लिखावा नहीं है कि हर कांची में दी जा ये मेरा अपना खुद का अनुभव है और मैं आपसे गुजारिस करता हूँ कि मेरा जो खुद का अनुभव है उसे अगर आप लाइक करते हैं तो आजमा के कभी-कभी देख सकते हैं कि मैंने जो कहा वो सही है या नहीं आपको ये वीडियो अच्छा लगए सब्सक्राइब करें अभी मोसम है और इस्टिक्टरा तीस अपने घर में रखें किसी को कांसी जुकाम हो दें गुटनों का दर्द हो तो दें कमर में दर्द हो तो दें ये पेन केलर बहुत जबरदस्त है और प्रा इस स्थंड की मोसम में गुटने भी जबाब देते हैं गर्दन भी जबाब देती है और सरीज में रक्ष भी जमता है और जुकाम भी होता है तो कुल मिला के अभी इस मोसम की दवा इस्टिक्टा पल्मोनोरियातिस पोटेंशी वीडियो सब्क्राइब करें